Hello guys, welcome back to my channel krishnaloveart. तो देखिए आज मैं ये इस तरीके की ड्रेस laddu gopal ji के लिए बनाऊंगी। इसको बनाना बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान तरीके से आप इस तरीके की ड्रेस laddu gopal ji के लिए winter के लिए बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले गाइस, आपने चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो आप चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे और laddu gopal ji की ड्रेस आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं laddu gopal ji के लिए ये ब्यूटीफुल सी winter dress. ये देखिए, ये इसके लिए मैंने यहाँ पर ये देखिए इस तरीके का फैब्रिक लिया है। ये एकदम winter के लिए फैब्रिक होता है, ये एकदम से गर्म कपड़ा जो होता है इस तरीके का शॉल टाइप का, इस तरीके का फैब्रिक मैंने लिया है। इसकी चौड़ाई देखिए मैंने चार इंच रखी है और इस कपड़े की लेंथ मैंने थर्टी इंचज़ रखी है। तो सिंपली देखिए क्या करेंगे हम, मैंने यहाँ पर यहाँ पर इस तरीके की लेस का यूज़ किया है। इसको हम अपनी जो मैंने स्ट्रिप काटी है इसके यहाँ पर नीचे की साइड लगाते हुए इसको हम मशीन की हेल्प से इस पर सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से रखते हुए, तो चलिए इस पर भी पहले सिलाई लगा देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ये लेस को नीचे की साइड रख करके इस पर सिलाई लगा दी है। अब हम साइड में दोनों साइड पर इतनी इतनी सिलाई दोनों साइड भी हम लगा देंगे। चलिए यहाँ पर भी सिलाई लगा देते हैं। तो यहाँ पर भी ये देखिए मैंने दोनों साइड सिलाई लगा दी है, इसको लॉक कर दिया है सिलाई लगा करके। अब हमें क्या करना है, ये देखिए जो स्ट्रिप हमारी तैयार हुई है, हमें इस तरीके से इस पर छोटी-छोटी प्लेट्स डाल करके सिलाई लगानी है।
तो देखिए नीचे की साइड रख करके हमने इस पर सिलाई लगा दी है। प्लेट्स हमारी बन करके तैयार हो गई हैं। ये देखिए, अब इसके ऊपर हम चोली लगाएंगे। चोली बनाने के लिए ये मैंने सेम फैब्रिक की स्ट्रिप कट करी है। इसकी दोनों साइड से मैं आपको मेज़रमेंट दिखा देती हूँ। ये देखिए आठ इंच और इधर से साढ़े सात इंच की मैंने इसको मेज़र रखा है। अब देखिए हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। एक हम इधर की साइड से फोल्ड करेंगे। तो देखिए दो फोल्ड हमारे हो गए हैं। अब हम इसकी चोली की शेप में इसको कट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ से पहले हम इधर से रखेंगे इसको और डेढ़ इंच पर हम इसको मार्क कर देंगे। ये हमारा चोली के लिए हो जाएगा और डेढ़ इंच यहाँ से दोनों साइड से डेढ़ इंच रखेंगे तो ये हमारा चोली का स्लीव्स का साइड होगा। देखिए यहाँ से डेढ़ इंच की इतना और यहाँ से लेके यहाँ तक ये दो इंच का है हमारा, देखिए, और इधर से भी दो इंच। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए कटिंग हमारी हो गई है। अब इसके हम छोटी सी नेक की कटिंग लगा देते हैं। बिल्कुल हल्का सा बीच में से कट लगाएंगे। फिर हम शर्ट के सेंटर में से एक छोटा सा कट लगा देते हैं, उसको लगा देंगे। देखिए बहुत ही छोटा सा कट मैंने लगाया है यहाँ पर। अब एक सेंटर से कट लगा देते हैं यहाँ से। ये देखिए इस तरीके से हो जाएगा ये। अब हमें इसके, अ, स्लीव्स के साइड की कटिंग जो हमने की है यहाँ पर इसको लॉक कर देंगे और फिर इधर की साइड से हमें इसे सिलाई लगानी है। तो चलिए पहले इस पर सिलाई लगा देते हैं। पहले स्लीव्स की साइड हम इसको थोड़ा सा फोल्ड करके सिलाई लगा करके लॉक कर देंगे।
तो देखिए सिलाई लगा करके इसको हमने अपने बेस के साथ चोली को अटैच कर दिया है। देखिए इस तरीके से हमारी ड्रेस बन करके रेडी हो जाएगी। एकदम बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही सिंपल इस तरीके की पोशाक बनाना है। ये देखिए आप विंटर के लिए अपने गोपाल जी के लिए इस तरीके के फैब्रिक से आप ये ड्रेस बना करके तैयार कर सकते हैं। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी, गोपाल जी की आपको ये ड्रेस अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे इसी तरीके की नई वीडियो के साथ। Thank you, thank you for watching my video.